नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study with J R YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है कक्षा छः की सामाजिक विज्ञान की, इसका हम chapter-7 पढ़ रहे हैं और chapter-7 का पार्ट 1 हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम Part-2 देख रहे हैं और यदि आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। इसके अलावा अब तक कक्षा 6 की जो किताब है सामाजिक विज्ञान की, इसके टोटल 6 चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे Part-2 chapter-7 पर्यावरणीय प्रदेश। क्या आप जानते हैं? तो देखिए, विभिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों ने हमें धरती को, हमारी धरती को अलग-अलग पर्यावरणीय प्रदेशों में बांटने में सहायता की है। देखिए, जो अलग-अलग पर्यावरणीय परिस्थितियाँ होती हैं ना, इसके अकॉर्डिंग हमने पर्यावरणीय प्रदेश को बांटा है। पर-, पर्यावरण जहाँ जैसे जिस स्थान की जैसी पर्यावरणीय स्थिति है ना, उसके अकॉर्डिंग हमने पर्यावरणीय प्रदेश को बांटा है। जैसे कि यहाँ पर पर्यावरणीय प्रदेश जो परिस्थिति है वो सेम है, इस स्थान पर भी सेम है, तो इसको हमने एक में रख दिया। जिनकी जो सेम है ना परिस्थिति, उनको हमने एक पर्यावरणीय प्रदेश में रख दिया है। तो इस तरीके से हर स्थान के कुछ विशिष्ट लक्षण हैं जो उस स्थान को दूसरे स्थानों की तुलना में अलग और खास बनाता है। इसे ही क्या कहते हैं? इसे ही प्रदेश कहते हैं। मतलब हर स्थान में कुछ विशेषता होती है, कुछ विशिष्ट उसके लक्षण होते हैं जो कि उसको दूसरे स्थान से अलग बनाते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? प्रदेश कहते हैं। अब देखिए पर्यावरणीय प्रदेश। तो देखिए, हम इस विशाल पृथ्वी को कुछ समानताओं के आधार पर पर्यावरण प्रदेशों में बांट सकते हैं। तो हमारी जो पृथ्वी है इतनी बड़ी है कि इसमें हमने क्या किया है कि कुछ समानताओं के आधार पर, मतलब कुछ चीज़ें सेम हुई तो उनके आधार पर हमने क्या किया, उनको पर्यावरण प्रदेशों में बांट दिया। समान पर्यावरणीय परिस्थितियों और कारक जैसे जलवायु, मिट्टी, वनस्पति, इनके सम्मिलित स्वरूप से प्राकृतिक वातावरण तैयार होता है। तो देखिए, जो पर्यावरण समान पर्यावरणीय परिस्थितियां हैं और कारक हैं, जैसे कि जलवायु हो गई, मिट्टी हो गई, वनस्पति, इन सब के जो सम्मिलित स्वरूप है ना, उससे प्राकृतिक वातावरण तैयार होता है। और ये तत्व एक साथ मिलकर भूभाग को एक विशिष्ट स्वरूप प्रदान करते हैं जो बाकी भूभाग से अलग होता है। अब हम पृथ्वी के अलग-अलग पर्यावरण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, इसमें सेम स्थिति में जैसे कि यहाँ के जो ये, ये स्थान है, इसकी जलवायु मिट्टी एक जैसी है, ये दूसरा स्थान है, इसकी भी सेम है, तो इनको हमने क्या किया, एक ही स्थान में एक पर्यावरण प्रदेश में बांट दिया, है ना। नेक्स्ट है फ़र्स्ट नंबर पे देखिए उच्च भूमि। अब उच्च भूमि में देखिए, आपने पहाड़ों के बारे में तो सुना होगा, ऊँची ऊँची चोटियाँ और गहरी खाइयाँ। यहाँ वातावरण ज़्यादा गर्म नहीं होता है, पहाड़ों पर गर्म नहीं होता ना, ज़्यादा ऊंचाई पर अगर हम जाएँ तो हम बर्फ़ भी देख सकते हैं। क्या आपने सोचा है ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि जैसे जैसे हम ऊंचाई की तरफ़ बढ़ते जाते हैं तापमान क्या होता है, गिरता जाता है और मौसम ठंडा होता जाता है। तो जैसे जैसे आप ऊंचाई की तरफ़ जाएँगे तो क्या होगा, जो तापमान है वो गिरता जाएगा, कम होता जाता है तापमान ऊंचाई की तरफ़ जाने पर, और वहाँ का मौसम भी ठंडा होता है। तभी तो पहाड़ पे ज़्यादा ठंड होती है। आपने देखा होगा जो पहाड़ी एरिया, हिल एरिया होता है, हिल स्टेशन, वहाँ पर ठंड ज़्यादा होती है। क्यों होती है? क्योंकि वहाँ पर वो ऊंचाई की तरफ बने होते हैं और वहाँ पर तापमान कम होता है, इसलिए वहाँ ठंड ज़्यादा होती है। हमारी अधिकांश नदियाँ इन्हीं ऊँची जगहों से निकलती हैं और जो हमारी नदियाँ हैं ना, वो इन्हीं ऊँची जगहों से निकलती हैं। इन पहाड़ों का ढलान तीव्र होता है और नदियाँ बड़ी तेज बहती हैं। कहीं कहीं तो ढलान इतना सीधा होता है कि ये झरने के रूप में नीचे गिरती हैं। यहाँ ज़्यादा समतल ज़मीन नहीं है, इसलिए आप बड़े-बड़े खेत नहीं देख सकते। यहाँ पर क्या होता है कि पहाड़ होते हैं तो पहाड़ों पर ऐसे बड़े-बड़े खेत, समतल खेत नहीं हो सकते। तो क्या होता है यहाँ पर, जहाँ ढाल कम, जहाँ ढाल कम तीव्र होता है वहीं लोग अपना घर बनाते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि बड़े-बड़े खेत नहीं होते और जहाँ ढाल कम तीव्र पर होता है ना, वहाँ पर लोग अपना घर बनाते हैं। अगर खेती भी होती है तो क्या होता है, इन्हीं कम ढलानों को काट कर सीढ़ीनुमा खेत बनाया जाता है। आपने पहाड़ के देखे हैं खेत कैसे होते हैं, इस तरीके से बना हुआ होता है, कोई प्लेन सपाट एरिया तो होता नहीं है। तो ये क्या करते हैं, यहाँ पर इस तरीके से सीढ़ीनुमा खेत बने हुए होते हैं। आप दूर से देखेंगे आपको ऐसा लगेगा जैसे सीढ़ियाँ हैं, आप ऊपर चढ़ने के लिए जैसे सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, पर वो एक्चुअल में खेत होते हैं छोटे-छोटे जगह में, मतलब इतने इतने एरिया में इस तरीके से खेती की जाती है, क्योंकि ये समतल नहीं होता है, ज़्यादा ऊंचाई पे होता है ना, इसीलिए। तो यहाँ अगर खेती होती भी है तो इन्हीं कम ढलानों को काट कर सीढ़ीनुमा खेतों में की जाती है। जहाँ यहाँ ज़्यादा फसलें नहीं होती हैं, ज़्यादातर यहाँ सब्जियाँ पैदा होती हैं और चाय या फलों के बागान होते हैं। तो यहाँ पर जो है ज़्यादा फसलें नहीं बोई जाती हैं, नहीं होती हैं, और यहाँ पर ज़्यादातर क्या होती हैं, सब्जियाँ पैदा होती हैं और चाय या फलों के बागान हैं। ऊँचे पर्वतीय क्षेत्रों में अधिक ठंड के कारण कृषि कार्य कृषि कार्य की संभावनाएँ कम ही उपलब्ध होती हैं। यहाँ पर क्या होता है, पर्वतीय क्षेत्र होता है, पहाड़ वाला क्षेत्र होता है और ठंड भी अधिक होती है, तो इस कारण से क्या होता है, यहाँ कृषि कार्य की संभावनाएँ कम रहती हैं। अतः कृषि के लिए अनुकूल परिस्थितियों के अभाव में यहाँ के निवासी वन एवं पशुपालन से संबंधित कार्य करते हैं। उत्तरी भारत में हिमालय पर्वत, दक्षिण भारत में नीलगिरी और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ, उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी इलाके में ऐसे पर्यावरण के उदाहरण हैं। ये देखिए, हिमालय के ढालों पर सीढ़ीनुमा खेत। अब ये दूर से देखने में हमें कैसे लगता है कि सीढ़ियाँ सी बनी हुई हैं, ये सीढ़ीनुमा खेत हैं। और ये देखिए हिमालय की बर्फीली चोटियाँ। नेक्स्ट निम्न भूमि। तो देखिए पहला हमने क्या पढ़ा? उच्च भूमि। पहला हमने पढ़ा उच्च भूमि और दूसरा हम पढ़ रहे हैं अब निम्न भूमि। अब देखिए ऐसा भूभाग जिसकी ऊंचाई कम होती है उसे निम्न भूमि कहा जाता है। नाम से पहचान में आ रहा है ना, देखिए निम्न भूमि मतलब नीचे है और उच्च भूमि जो ऊपर है, ऊंचे ऊंचाई पर है। तो देखिए निम्न भूमि जो है वो ऐसा भूभाग जिसकी ऊंचाई कम होती है उसे निम्न भूमि कहा जाता है, जो अधिकांश समतल मैदान होते हैं। यहाँ चौड़ी नदियाँ मिलती हैं जो मध्यम गति से बहती हैं। यही बड़े बड़े लहलहाते खेत भी होते हैं। क्या आप जानते हैं कि यहाँ इतने अधिक खेत हो, क्यों होते हैं? यह इसलिए क्योंकि मैदान की मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है। यहाँ खेत ज़्यादा क्यों होते हैं? क्योंकि जो मैदान की मिट्टी होती है ना, वो बहुत उपजाऊ होती है। अब आप सोचेंगे मैदानों की भूमि इतनी उपजाऊ क्यों होती है? यह इसलिए है क्योंकि जब नदियाँ पहाड़ों से बहकर नीचे आती है तो अपनी तीव्रता के कारण अपने साथ मिट्टी बहाकर लाती है और मैदानों में जमा कर देती है। पहाड़ों से उतरती हुई नदियाँ नदियाँ ही धीरे धीरे मिट्टी का जमाव कर समतल मैदानों का निर्माण करती है और उपजाऊ मिट्टी के कारण यहाँ का जनजीवन कृषि पर आश्रित होता है और यहाँ जनसंख्या सघन होती है। इसका उदाहरण हमारा, हमारे देश में गंगा यमुना के मैदान हैं। तो देखिए जो निम्न भूमि है ना, ये क्या है? समतल मैदान होते हैं इसमें और चौड़ी चौड़ी नदियाँ होती हैं और जो कि मध्यम गति से बहती हैं, है ना। और यहाँ पर जो मैदान की मिट्टी होती है वो उपजाऊ होती है। उपजाऊ क्यों होती है? क्योंकि जब ये पहाड़ जो हैं, क्योंकि जब नदियाँ पहाड़ों से बहकर नीचे गिरती हैं, क्योंकि ये जो नदियाँ हैं ना, नदियाँ पहाड़ों से बहकर नीचे गिरती हैं और नीचे ये अपने साथ क्या लाती हैं? मिट्टी लाती हैं और ये मिट्टी यहाँ पर समतल मैदान में जमा होती रहती है। तो इस कारण से क्या होता है कि यहाँ का जो जनजीवन है वो किस पे आश्रित होता है? कृषि पर। कृषि करते हैं ज़्यादातर समतल मैदान पे जो लोग रहते हैं, तो और भूमि भी उपजाऊ होती है तो अच्छी कृषि होती है यहाँ पर। तीसरा है आर्द्र तथा शुष्क प्रदेश। पहला हमने पढ़ा उच्च भूमि, दूसरा हमने पढ़ा निम्न भूमि। अब तीसरा पॉइंट है आर्द्र तथा शुष्क प्रदेश। तो देखिए धरातली विभिन्नताओं के कारण हमारे पर्यावरण में विभिन्नता देखने को मिलती है। जलवायु भी पृथ्वी के पर्यावरण को विविध बनाती है, जैसे कि ऐसे स्थान जहाँ खूब वर्षा होती है और घने जंगल होते हैं, वहाँ तरह तरह के पेड़ पौधे जीव जंतु पाए जाते हैं, जैसे कि अमेज़न के वर्षावन।
यहाँ जलवायु में उमस होती है, कुछ स्थान दलदली भी होते हैं। उसी प्रकार ऐसे स्थान भी हैं जहाँ वर्षा कम होती है और मौसम भी अत्यंत शुष्क होता है। यहाँ सदावाहिनी नदियाँ नहीं बहती और वनस्पति साल भर हरी भरी नहीं रहती हैं। सामान्यतः इन्हें क्या कहते हैं? मरुस्थलीय क्षेत्र। ठीक है, तो आर्द्र और शुष्क प्रदेश में हमने पढ़ लिया कि जहाँ पर कहीं पर ज़्यादा वर्षा होती है, है ना, तो वहाँ पर क्या होता है कि घने जंगल होते हैं और तरह तरह के पेड़ पौधे जीव जंतु होते हैं, जैसे अमेज़न के वर्षावन। और वहाँ क्या होता है, जलवायु में क्या होती है, उमस होती है, है ना, और कुछ स्थान दलदली भी होते हैं। और ऐसे ही जहाँ पर कम वर्षा होती है वहाँ पर क्या होता है, शुष्क होता है बहुत ज़्यादा, वहाँ पर नदियाँ नहीं बहती और जो वनस्पति होती है वो भी हरी भरी नहीं रहती है। इन्हें क्या कहते हैं, मरुस्थलीय क्षेत्र कहते हैं। ये देखिए आपको चित्र में दिखाया गया है आर्द्र क्षेत्र। ये देखिए यहाँ पर बिल्कुल हरा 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 भरा दिखाई दे रहा है। और ये देखिए शुष्क क्षेत्र, यहाँ पर बिल्कुल हरा नहीं है, कम, बहुत ही कम पेड़ हैं और ज़्यादातर ये शुष्क है बिल्कुल। नेक्स्ट है वन प्रदेश, चौथे नंबर पे है वन प्रदेश। तो देखिए किसी विशेष भौगोलिक परिवेश में पाए जाने वाले पेड़ पौधे, झाड़ियों एवं घासों को सम्मिलित रूप से वहाँ की वनस्पति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? किसी विशेष भौगोलिक परिवेश में पाए जाने वाले पेड़ पौधे, झाड़ियों और घासों को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? वहाँ की वनस्पति कहा जाता है। जब आप वनस्पति शब्द लेंगे इट मीन्स आप वहाँ के पेड़ पौधे, झाड़ी और घास की बात कर रहे हैं। ठीक है, इनका सम्मिलित रूप क्या कहलाएगा? वनस्पति कहलाएगा। जबकि जो पेड़ पौधे और झाड़ियों से ढके हुए विस्तृत भूभाग को हम क्या कहते हैं? वन क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, देखिए वनस्पति में क्या क्या आएगा? पेड़ पौधे, झाड़ियाँ और घास। और वन क्षेत्र में पेड़ पौधे और झाड़ियाँ, इनसे ढके हुए विस्तृत जो भूभाग है इनको हम क्या कहेंगे? वन क्षेत्र। बहुत बड़ा भाग होना चाहिए, विशाल भाग होना चाहिए, तो उसको हम कहेंगे वन क्षेत्र। कभी आपने वन क्षेत्र देखे हैं? वन क्षेत्रों में क्या होता है? पेड़ों के झुरमुट, जानवर, कीट पतंगे आदि। वन सिर्फ एक तरह के नहीं होते, अलग-अलग जलवायु में अलग-अलग प्रकार के वन पाए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही तरह के वन सब जगह पाए जाते हैं, वहाँ की जलवायु पर डिपेंड करता है कि वहाँ कौन से वन मिलते हैं। कहीं घने सदाबहार वन हैं तो कहीं ऐसे वन भी हैं जहाँ पतझड़ में पत्ते झड़ जाते हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि यहाँ सिर्फ जानवर रहते हैं, यहाँ पर कई मानव समूह भी रहते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं? जनजाति। आपने नाम सुना है जनजाति का, तो ये लोग यहीं रहते हैं घने वनों पर। पर यह बहुत दुख का विषय है कि हम अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए इन जंगलों को काटते जा रहे हैं। हम भूल गए हैं कि ये जंगल ना सिर्फ हमारी हवा से कार्बन डाइऑक्साइड को सोख कर वातावरण को साफ रखते हैं, बल्कि ये इन आदिवासी जनजातियों के आवास भी हैं।
भूमध्य रेखीय अफ्रीकी, दक्षिण पूर्वी एशिया और दक्षिण अमेरिका में वनीय क्षेत्र आज भी कायम है। मतलब कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर आज भी वनीय क्षेत्र कायम है। कौन कौन सी? भूमध्य रेखा, अफ्रीका, दक्षिण पूर्वी एशिया, दक्षिण अमेरिका में। ठीक है, तो इसीलिए कहते हैं कि पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। क्या होता है कि जो पेड़ होते हैं वो, तो पेड़ क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को सोख लेते हैं। हम जो कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं ना, उसको कौन ले लेते हैं, पेड़ ले लेते हैं, और बदले में हमें क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। तो इसीलिए पेड़ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है हम सब के लिए। और देखिए इसमें हमने वन प्रदेश में पढ़ लिया है, किसी विशेष भौगोलिक परिवेश में पाए जाने वाले जो पेड़, झाड़ियाँ, घास, इनको हम क्या कहेंगे, वनस्पति। और पेड़, पौधे और झाड़ियों, इनसे ढके हुए बड़े, बड़ी जगह जो होती है, बड़े भूभाग को हम क्या कहेंगे, वन क्षेत्र कहेंगे। ठीक है, और कहीं पर अलग-अलग तरह के जो पेड़ हैं, वन हैं, पाए जाते हैं, कहीं पर सदाबहार होते हैं और कहीं पर पत्ते झड़, पतझड़ में पत्ते झड़ जाते हैं जिनके ऐसे वन भी पाए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा अब देखिए जो ये ऐसा नहीं है कि वन में केवल सिर्फ जानवर ही रहते हैं, यहाँ पर कई मानव समूह भी रहते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, जनजाति कहते हैं। तो इन वनों में ऐसा नहीं है कि केवल जानवर ही पाए जाते हैं, हमें यहाँ पर लोग भी रहते हैं, उनको हमने नाम दे दिया है जनजाति का, है ना। तो अब हम लोग क्या करते जा रहे हैं, धीरे धीरे वन काटते जा रहे हैं, पेड़ों को काटते जा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, एक तरह से हम अपने लिए एक तो नुकसान कर रहे हैं कि पेड़ हमें जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है इनको सोखते हैं, वातावरण को साफ करते हैं, तो ये एक तो ये नुकसान हो रहा है। दूसरा, दूसरी चीज़ का जो नुकसान है वो है इन जनजातियों का, इन लोगों का तो ये घर ही है ना एक तरह से। तो देखा जाए तो इन ये जंगल हटाने की, हटाने का जो हटा रहे हैं हम, इस कारण से क्या हो रहा है कि इन जनजातियों का जो आवास है, घर है, वो हटता जा रहा है। तो इसीलिए हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और पेड़ तो बिल्कुल भी नहीं काटने चाहिए। भूमध्य रेखीय अफ्रीका, दक्षिण पूर्वी एशिया और दक्षिण अमेरिका में इस प्रकार जो वनीय क्षेत्र हैं आज भी कायम है। देखिए, और इसका जो आगे का पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसके साथ ही अपने दोस्तों के साथ और अपने जानकारों के साथ इसे शेयर भी कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।